Aly Goni की किस बात पर भड़क गई हैं रुबीना दिलैक की मम्मी? रुबीना की मम्मी को अली की किस बात पर गुस्सा आया? उन्होंने साफ इनकार किया कि ऐसा नहीं है। बात करेंगे इस वीडियो में। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए। मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त सरिता। तो Aly Goni जो रुबीना दिलैक को अपनी बहन का, बड़ी बहन का दर्जा दे रहे थे, जिन्होंने कहा कि रुबीना उनकी बहन है, उन्होंने रुबीना की तारीफ़ की। उन्होंने कहा रुबीना से लगाव नहीं था, लेकिन रुबीना में कुछ तो ऐसा अपनापन है जिसने रुबीना की तरफ उन्हें खींचा है और एक बड़ी बहन के तौर पे वो उन्हें देखते हैं। लेकिन पिछले दो दिनों में जो टास्क हुआ है, लॉकडाउन टास्क, और लॉकडाउन टास्क में जिस तरह से लोगों को डिप्राइव किया है, और निकी तंबोली जो अली और राहुल की टीम में है वो रुबीना के लिए खेल रही हैं, क्योंकि निकी तंबोली को पिछली बार उन पर विश्वास नहीं किया अली ने, निकी को उन पर गुस्सा है, राहुल पे गुस्सा है। अली ने एक स्टेटमेंट दिया था, उन्होंने कहा कि निकी तंबोली जो है वो प्रिसाइजली अगर आपको कहूँ तो उन्होंने कहा कि निकी तंबोली आ, हाँ तो वो ट्वीट थोड़ा सरक गया था। तो कलर्स ने एक बात कही है, कलर्स ने ट्विटर पे लिखा कि Aly Goni सोचते हैं कि रुबीना दिलैक ने निकी तंबोली को सर पे चढ़ा के रखा है, क्योंकि निकी तंबोली ने कल जो किया और रुबीना उनके साथ अंदर रही, इस पर Aly Goni ने बहुत आ, सवाल उठाए थे कि शक शौक हो रहा है कि रुबीना ने कैसे करने दिया या रुबीना के सामने कैसे निकी ने ऐसा किया, और रुबीना ने निकी तंबोली को सर पर चढ़ा रखा है। इस पर रुबीना दिलैक की मम्मी शकुंतला दिलैक वो नाराज़ हुई हैं और उन्होंने इस बात का जवाब दिया है। वो कहती हैं, नो प्लीज़, तंबोली किसी की बातों में आने वाली नहीं है। तंबोली जो है, निकी तंबोली, वो अपना खेल खुद खेलती है, वो किसी की बातों में नहीं आती। तो ये कहना ऑडियंस को मिसलीड करना है कि रुबीना ने सर चढ़ाकर रखा है निकी तंबोली को, यानी कि निकी तंबोली कुछ भी करेगी, उसके जो भी आ, उस उसके क्रियाकलाप होंगे, उसकी जो भी एक्टिविटीज़ होंगी, उनके लिए आप रुबीना दिलैक को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते। शकुंतला जी ने क्लियर कट ये बात कही है। आप किससे इत्तेफाक रखते हैं? Aly Goni से? आपको लगता है कि रुबीना ने निकी को सर पर चढ़ा के रखा है इसलिए निकी इतना उत्पात मचा रही हैं? जो मेरे शब्दों में मुझे ऐसा लगता है, जो मैंने कल के रिव्यू में भी कहा कि निकी अपना खेल खेल रही हैं और अपना खेल खेलने का उनको पूरा हक है। उनके पास चुनाव करने का मौका है कि वो अपने लिए खेलेंगी, टीम के लिए खेलेंगी या दोस्तों के लिए खेलेंगी, और उन्होंने अपना चुनाव सामने रखा है, तो उस पर लोगों को आपत्ति होनी लाजमी है। तो ऐसे में आप अली की बात से सहमत हैं या फिर आप रुबीना दिलैक की मम्मी की बात से सहमत हैं कि निकी तंबोली किसी की भी नहीं सुनती, उसके जो दिमाग में आता है वो वही करती है? ये बात रुबीना और अभिनव भी कह चुके हैं। अभिनव ने कहा है निकी किसी की नहीं सुनती, वो अपने मन की अपने दिल की करती है। आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। बने रहे हमारे साथ लगातार।